नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। लोकसभा चुनाव को लेकर बिहार की राजनीति में हो रहे उथल-पुथल के बीच जिस प्रकार का नया सियासी समीकरण बना है, उसके बाद NDA के अंदर सबसे ज्यादा चर्चा यही है कि अब BJP अपने पुराने सहयोगियों को कितनी सीटें देगी, क्योंकि नीतीश कुमार अब इंडी गठबंधन छोड़कर NDA के साथ आ गए हैं। बिहार में NDA की सरकार बन गई है। उसके बाद चाहे उपेंद्र कुशवाहा हो, जीतन राम मांझी हो या फिर chiragpaswan हो, इन्हीं को लेकर सबसे ज्यादा कयास लगाए जा रहे हैं कि अब इन पार्टियों का क्या होगा। जितनी सीटों पर दावा कर रहे थे, क्या अब BJP वो सीटें उसी अनुपात में इन्हें वापस देगी या फिर नीतीश कुमार के आने से इन्हें जोर का झटका लगने वाला है। लेकिन इन्हीं चर्चाओं और कयासों के बीच आज लोजपा रामविलास यानी कि chiragpaswan की पार्टी ने 11 लोकसभा सीटों पर अपने प्रभारियों की नियुक्ति कर दी है। इनमें वो 6 सीटें हैं जो पहले लोजपा के खाते में ही थी। इसके अलावा 4 जनता दल यूनाइटेड की सीटें हैं और एक सीट BJP की है। देखिए, हम आपको वो प्रेस विज्ञप्ति दिखा रहे हैं जो कि लोजपा रामविलास के तरफ से जारी की गई है। प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी ने इसे जारी किया है और इस संबंध में पूरी जानकारी इस प्रेस विज्ञप्ति में दी गई है, जिसमें कहा गया है कि लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय श्री chiragpaswan जी के निर्देशानुसार आप सभी सम्मानित पदाधिकारीगण को लोकसभा चुनाव की तैयारी हेतु लोकसभा प्रभारी नियुक्त किया जाता है, जिसमें सबसे पहले हाजीपुर की सीट है। वही हाजीपुर जहां पर अभी चाचा भतीजे की लड़ाई चल रही है कि आगामी 24 के चुनाव में यहां से कौन दावेदार होगा, NDA से कौन मैदान में उतरेगा। यहां पर लोजपा रामविलास ने अरविंद कुमार सिंह को लोकसभा प्रभारी नियुक्त किया है। इसके अलावा जो chiragpaswan की जमुई की सीट है, वहां पर अमरनाथ सिंह उर्फ अमर कुशवाहा को प्रभारी नियुक्त किया गया है। खगड़िया की सीट पर सुरेश भगत को, समस्तीपुर जो कि chiragpaswan के चचेरे भाई प्रिंस राज वहां से सांसद हैं, उस सीट पर मिथिलेश निषाद को प्रभारी नियुक्त किया गया है। वैशाली वीणा देवी की सीट है, यहां से राकेश कुमार सिंह उर्फ गबरू सिंह को प्रभारी नियुक्त किया गया है। चंदन सिंह जहां से सांसद हैं नवादा से, उस सीट पर अभय कुमार सिंह को प्रभारी नियुक्त किया गया है। गोपालगंज की सीट जो कि JDU के खाते में है, यहां पर परशुराम पासवान को प्रभारी बनाया गया है। सीतामढ़ी ये सीट भी अभी जनता दल यूनाइटेड के खाते में है, यहां पर शहनवाज अहमद कैफी प्रभारी होंगे। वाल्मीकि नगर भी जनता दल यूनाइटेड के खाते में है, यहां पर सुरेंद्र विवेक को लोजपा रामविलास ने प्रभारी बनाया है। बेगूसराय की सीट सबसे हॉट सीट, गिरिराज सिंह की सीट पर भी इंदु कश्यप को लोजपा रामविलास ने प्रभारी बनाया है, जबकि जहानाबाद जहां पर जनता दल यूनाइटेड के सांसद अभी हैं, वहां पर भी रामाश्रय शर्मा उर्फ पुनदेव शर्मा को लोजपा रामविलास ने अपना प्रभारी नियुक्त किया है। तो 11 सीटों की सूची लोजपा रामविलास के तरफ से जारी की गई है, जहां पर प्रभारी की नियुक्ति पार्टी के तरफ से किया गया है। यानी कि इन 11 सीटों पर लोजपा रामविलास दावा कर रही है, जिनमें से वो पुरानी 6 सीटें भी हैं, 4 सीट जनता दल यूनाइटेड की है और एक सीट गिरिराज सिंह की बेगूसराय भी है। तो ऐसे में देखना है कि NDA गठबंधन के अंदर BJP Chirag Paswan की लोजपा को कितनी सीटें आने वाले चुनाव में देगी, क्योंकि वहीं दूसरी तरफ Chirag पासवान के सबसे बड़े धूर विरोधी खुद उनके चाचा हैं जो कि केंद्र में मंत्री हैं और वो भी पुरानी सभी छह सीटों पर दावेदारी ठोके हुए हैं। लेकिन 11 सीटों पर लोकसभा की प्रभारी नियुक्त कर Chirag पासवान ने एक तरफ जनता दल यूनाइटेड को भी आंख दिखाने की कोशिश की है, उनके चार सीटों पर भी तैयारी का इशारा कर दिया है। वहीं गिरिराज सिंह को लेकर भी जिस तरह के खबर निकलकर सामने आ रही है कि उनका जो सीट है वो बदल सकती है BJP, और वैसी परिस्थिति में Chirag पासवान ने बेगूसराय में भी प्रभारी नियुक्त किया है। देखना होगा कि आगे चलकर NDA में सीट बंटवारे का क्या फॉर्मूला तय होता है। Chirag Paswan, Janata Dal United, BJP, Upendra Kushwaha, Pashupati Paras, Jitan Ram Manjhi, किसके खाते में कितनी सीटें जाती हैं और लोकसभा प्रभारी की नियुक्ति करके Chirag पासवान NDA गठबंधन पर कितना दबाव बना सकते हैं। बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।